ब्रवनिक स्टुरेट अचाह चाह पãoगेख चाह पालत हसा मैंद आपटेशन , एमदेख आपटेशन इने येजर प्लांट अचाहिक बाँच घैकलिचाहिका हने अच्पडेशन इस आपटेशन इने ठाह्ने अचपल आपटेशन इनने अचाहिक डेशनुऊ क्यों lost एका सी उओं जे बाबर वर्णो श्रह कमें सोग में अश्ता . अशा निवडूंगो कीऊँवा बाबली या सर्के बाबली चे धाडो या सर्के उनस्पती प्रामुखनी था अद आपन और चाव मुद्दा पनस्वानिद्ध करणेश इनसे की इनसे की प्रफद Landes बर्फार प्रदेश में कुंत्या प्रकाच्या बनास्पत्यास्ता अंत्या अनुकुलां कसो तो क्या पन समुन्दू Adaptation in plants of snowy regions नुकर दिस, in snowy regions, mostly there are two different varieties of plants or trees No.1, devudhar and No.2, pine Devudhar and pine, these are the two trees, these are the two plants which are present, which are mostly often in snowy regions Devudhar and pine, these are the trees are found in snowy regions These trees are conical in shape due to their sloping branches अब, हेदे जहाडा हे, devudhar किमा pine चे या जहाडांचा, पानांचा खारां, विशेष्ट पत्धिरी चासे Conical in shape, विशेष्ट आनुकुचिला रासरें, या जहाडांचे Conical shapes prevent the snow from assimilating on the tree या जहाडांचे पान, उतार उतार तया बादुला आस्ता किनों, उतार या पानांचा आस्तो, विशेष्ट आसा अणे अनुकुचि दा रास्ता, टोग दा रास्ता का बर्फार बादिशा मले, जावेश बर्फ पडतु, तो बर्फ या पान्यावर साखुन डहुने, पाना खराब होने, पुन्दुन, या पानांचे रश्ण उतार वादुना, उतार तिर्योडिली आस्ते, उतार वादुना पाना जुप्रिलील आस्ता, आनि बर्फा दर जमादारत सहाज दित्याय या पानातुन पानावन तु खादी पड़तु। So, the leaves of dewदर and pines are conical in shape due to their sloping branches. Sloping branches उन्ये, तेम्चा फांदा उचर चा बादूलास्ता। अपन बुक मदे दर पहिस्टर मंदल, तापले ही सहाज पनी लक्षती। Page No.3, यावर अपना जिरिले, the shape of the branches of pine and dewदार are given in our textbook. या मदे अपना संतिले, इंची जे branches आई तेम्चा स्लोप आहे, उतर अपना दिलेला ही, कोनी कली इनी शेप आहे, टोगदार आहे, इंची बर्फा पड़लांतर, यावर बर्फा जमून रहूने, साथूने, हुन आशा पड़िने चा पानांची रष्ना, इंची केली दास्ती। पुर्चा मुद्धा पन सम्मूंग्य। नेक्स्ट, अडाप्टेशन इन प्लांट्स और फोरेस्ट रिजान। जन्गा मदे जे उनस्पदी आसता, या जन्गा मदेल उनस्पदीन चा अनुकुलन, ता कशा पड़िने वहरता, है अपन सम्मूंग्य। जन्गा मदे कुंदा उनस्पदी आसता, मैंली ट्रीज, श्रफ्स, और हर्ब्स। ये जार्ध प्लांट्स आर अफन सीन इन फोरेस्ट रिजान। जन्गा मदे अपनला जाड़ बंता हीन, कई जुर्पा अस्थीन, कई मुठा प्लांट्स आसता हीन, रुक्षा प्लापा हर्ब्स। श्रब्स, हर्ब्स, कई जूरू पास्तिन, क्यूमा जाडा प्रमने स्काई कमी वाड आश्टेरी, रोप्टी पना पुला पास्ना मिन्था। सम अप दे क्लाइमर एंड वेंस आर अल्सो ग्रो अन दे तौल ट्रीज फर सपोर्टिंग देम। जंगा मजे आतीशे मुठा प्रमनें वें, क्लाइमर शास्ता, वेली शास्ता, जे सपोर्ट ट्रीज, मुठा प्रमने जाडा ना अधर देनेचा क्लाइन या क्लाइमर्स कर्था। Trees are grow in a forest region for obtaining the sunlight. Look at this, for obtaining the sunlight, most of the trees in a forest are tall. To give the sunlight for photosynthesis process, जंगा मुदेज हाड़ेज अस्तिर ते आतीशे मुठा चास्ता, कर जंगा मुदेज हाड़ेज अस्तिर ते विविद प्रकार चाहे, अंता अगर क्लाइमर अस्ता, वेंस अस्ता, वेली अस्तिर गई, अन या वेली याज जाड़ागना अधार जेनेंचा ताम परता है. So, adaptation in plants of forest region, these are the trees, shrubs and herbs, these are the plants are often found in a forest region. नेक्स रहे, adaptation in grassland plants, गउता प्रदेशा मुदे आड़ानार वुरुस्ति तिंचा मुखुलन, most of the grasses are grown in grasslands, मुठा प्रावम दे गवद याटकाने आशा प्रदेशा मुदे हैत, इन grassland regions, most of the lion, tiger, deer, elephant, rabbit, these are the animals are found in the grasslands. या गवदा प्रदेशा मुदे कुन-कुन्द प्रणे आड़ाता, नंबर फर्स्ट, lion, tiger, elephant, hathyaacet, simuacet, wagaacet, deer, harinaacet, थे प्रावम लिए प्रामुखनीं गवदा प्रदेशा मुदे आड़ाता, these are the animals are found in grasslands, sometimes rabbit also found in grasslands, गवदा प्रदेशा मुदे मुदा प्रावम दे, दीयर आही ताजबरो रबीट, मैं ज सशी ही देखीला अदर्ड थाद So these are the some information about the plants of the adaptation of a plants in snobi region Next adaptation of plants for forest region and adaptation of plants in a forest region Forest region in the grasslands त्यांदर पुर्चा मुतापन सम्हूंगें है आगोदर समने लासे तरवाणना स्नोमी रिजर में वर्फाप प्रदेशा मदे असनारा बनस्पती देवदारानी पाहिए नंबर की वाहे फॉरेस्ट प्रिजर मदे कुंता बनस्पती अढ़ाथा प्रeans प्रेtar, ट्रिजर, राच्शंग, प्रुटा अś्विन नंबर के एल्फाप्टी प्रुष अन्बर की है नंबर की गन्बर की नंबर की। Now, we discuss about the parasitic plant. Parasitic plants means those plants which cannot prepare their own food and they depend the food on another and another plants. They are said to be parasitic or heterotrophic. Example, Kaskuta. Kaskuta means Amarvel. Amarvel is one of the plants which cannot be used in the plant. These plants do not prepare their own food and depend the food on another plants. Another example, Kaskuta is a yellow wire having the stem which grows on another plant and obtaining their own food from another plant. We have to see in our textbook, the Kaskuta is given. Look at this, page number 4, on page 4, we have to see the Kaskuta. Kaskuta is a yellow wire type stem which grows on another plant for the food purpose. So it is a parasitic plant. Next, venus flytrap. Look at this. This is a venus flytrap. This plant is an insectivorous plant. This plant attracts the insect and use for as a food purpose. So, these plants are said to be insectivorous plant. They can catch the insect and use as a food. So, venus flytrap, peacher, dorsera, these are some insectivorous plants. So, in this period, we have to learn that adaptation in a snowy region, adaptation of plants in a forest region, adaptation of plants in a grass plants, next parasitic plant, and last point we have to discuss insectivorous plant. Insectivorous plant means, those plants which does not, those plants can take the food, take the food of insect. So, these plants where the figs and insects have to establish its roots, and these plants are the plant in a tree, so that they can take the food, eat, drink, and eat. These plants, they have to take the food. So, these plants are the insects that live in a tree. So, these plants are the plants that are the plants in a tree in a tree, like, the so-called fruit and fruit. You can see that and give them another leaf plant, and there is a plant in a tree, because it is an insectivorous plant. So, there are all kinds of plants, they will be able to highlight the plants and plants. झाल झाल